रंकमच आपुतिया के था, खेला भ्यापनों कर दिया, मुस्लिम समुदायक जो खाली वोटर माने आता थे कास्टिजम के बार में, सपा बसपा का, अब वो कहीं ना कहीं दिशा और दिशाद चेंज करने आता है, कैसे देखते हैं? इस बार भारतेंता पार्टी से हजारों की तादाद में, अल्पसंख्यक वर्ग के मुसल्मानों ने टिकेट मांगे थे, जिनमें सेंकडों की तादाद में लगभग 395 में टिकेट भारतेंता पार्टी ने दिये, भारतेंता पार्टी ने एक हात उठाया, और एक हात मुसल्म पान्च नगरप्टायद के चेर्मेन जित करके आए हैं इसांच के साथ कई सारे निगम में पारसच जीद करके आए हैं और जो चेर्मेन हा रहे हैं वो 10, 20, 50, 100, 700 वोटों से हा रहे हैं यानि के मुसल्मानों ने बहुत अच्छी वोट मुसल्मानों का लिया है और सभी नगर निगम जहां मुसलिम बहुल हैं उनमें 20, 25, 30, 35,000 तक भी मुसल्मानों के वोट भाजपा को परतेक निगम के अंदर मिले हैं और ये पहली बार है कि इतनी बड़ी तादाद में मुसल् हैं और मुसल्मानों ने अपने प्रियास से और विश्वास से भारतेंदा पार्ड़ी को जो लाभारत जो साड़े चार क्रोड लाभारती थे तमाम पसमंदा समाज के चैर्मेन आयोक के बोर्ड के तमाम मंत्री सांसत विधायक बनाए गए उसका असर देखने के लिए मिला है हलाकि पसमंदा समाज से एक चैर्मेन जीत करके भलाई आयों लेकिन वोट मिला है और एक बड़ा संदेश समाज के अंदर गया है ये निश्चित तोर से आने वाले 2024 के लिए साफ संकेत है कि मुसल्मानों ने बता दिया है कि हम इस बार भारतेंदा पार्ड़ी के साथ है बारतेंदा पार्ड़ी के साथ कदम से कदम चलेगा उन्होंने बता दिया है कि बारतेंदा पार्ड़ी के अलावा कोई दल ऐसा नहीं है जो मुसल्मानों को मुख्यधाराय में लेकर चल सकता हो और अभी एक मितक और बदला है कि पहले एक बात हुआ करती थी कि सपा के लो केरे हैं कि सपा के लोगों ने हमें हरा दिया तो सपा की हैसित मुसल्मा दों में केवल वोट कटवार रह गई है और आपको याद होगा मेरट मेरट 15 गा बात करें थे। मेरट में ट्रीपल इंजिन की सरकार पहली बार बनी एं इसी के साथ जो विकास होगा वो भी एतुलिय होगा इसी के साथ एक बड़ा मितक ओट उटा है कि अखिलेश यादव जिन गलियों के अंदर वोट मांगने के लिए गए थे उन गलियों के अंदर या तो भाजपा को वोट मिला है या M.I.M. को वोट मिला है यानि के समाजबादी पार्डी के रास्टे यकीन है पहले की बात करें तो इनी दोनों नाम से खौफ ज़्यादा किया रहता था मुस्लिम वर्क को पर महिलाओं की बात करें के टिपल का काम लेके आई नासी लेके आई उच्वार यूशन आई मुस्लिम वर्क की महिलाओं को बहुत ज़्यादा उस्ते उमिदी 122 में देखा था चुनाओं में बहुत बता मेरत सार्णपूर अलिगर्ण शाजापूर इन सब जो बहुल छेता वहाँ आपने खेला कर दिया तो यह क्या रणीती आप उन्हें बनाई तो इस पर कही नहीं काम कर तो नहीं सपा बसपा के लोग लगातार मुसल्मानों को ड्रा करक से अपनी सरकारे बना लिया करते थे लेकिन जब मुसल्मानों ने देखा कि भारते इंता पार्टी की सरकार आई और मोधी जी ने सब का साथ सब का विकास और सब का विश्वास की बात के ही तो उन्होंने केवल कहा नहीं साड़े चार करोड लाभारती साड़े ठ्राय लाक मकान, दो करोड़ शचलाक मुसल्मानों को राशन और तमाम इसकीम्स के अंदर जब बड़ी भागेदारी दी तो मुसलिम भाई और बैनों ने कहा कि मोधी से अच्छा प्रधार मंतरी हिंदुस्तान के लिए कोई नहीं हो सकता योगी जी से बढ़िया उत्तर प्रदेश का कोई मुख्यमंतरी नहीं हो सकता, जिनके राज में ना कोई दंगा हुआ, ना दंगायोग बचे, ना दंगा करने वाले बचे, और तो और जो पाट दिया दंगायोग को सरंड देती थी और दंगों के बल पर अपनी सरकर बनाया करती थी, उन्हें मुसल्मानों ने बिल में उन लोगों पर चला जोनों ने गरीम मुसलमानों को सताया गरीम मुसलमानों के घरों पर बुल्डोजर चलाकर उनके प्लोटों पर कबजा करके ये लोग बहुवली बने और मुसलमानों को ड्राकर सताकर अपनी बहुवली की छवी बनाई योगी जी ने बता दिया के साशन स बढ़ा और सत्ता से बढ़ा कोई परोब कारी नहीं हो सकता और योगी जी की सरकार से अच्छी कोई सरकार नहीं हो सकती आज योगी जी ब्रांड बने हैं और पूरी दुनिया के अंदर योगी ब्रांड की चर्चा है आज हम पहली बार सत्रात के सत्रा निगम में जीत करके हम आप मानते हैं कि कितनी बड़ी चुनोसती होगी AIM और आमधी पार्टी जो उबती पार्टी हैं उनका दूसरी तीस स है सम समाज अधिपार्टी बहुँकि आपके रड़नेति है। पर क्या अब नई उबती हैंसे हैंatile है के हर वैक्ति के उत्थान के लिए गरीब के कल्यान के लिए उनके सेवा के लिए राजनेती करते हैं हमारी लड़ाई किसी से है यह नहीं इनका अपने वर्चस्व की लड़ाई होती है भारते अंता पार्टी के वल सेवा के माध्यम से सत्ता तक पहुंचती है जब सत्ता हास् होतो 20% यृत की नड़ाई है 8 % में भारत्यनता पा्रदी अकेली पार्टी है भारत भारतेमता पार्टी के रास्टेश प्रदेश अध्यक्ष, हर काड़करतब पुरे पास साल भारतेमता पार्टी जस तरीके से याई-माई-मजबूती के साथ उत्तरी है इनसे ये भी जानिये कि जो वोट काटने का काम किया गया है कैसे फायदा बिजोपी को हुआ नहीं हमारा वोट किसी के काटने से हमारा फाइदा नुस्ता नहीं है ये तो आरोप परत्यारोप सपा बसपा के लोग लगा रहे हैं या M.I.M. के लोग लगा रहे हैं एक दूसरे पर कि M.I.M. के लोग कह रहें कि समाजवादी पार्टी ने हमारा वोट काट लिया सपा के लोग कह रहें कि उन्होंने हमारा वोट काट लिया बसपा के लोग कह रहें उन्होंने हमारा वोट काट लिया तो अगर देखा जाए तो तीनों ही वोट कटवा पार्टी बन गई है इनका वोट काटने के लावा कुछ नहीं भारते इनता पार्टी चुनाओं जीतने के लिए लटती है ना वोट काटने के लिए ना बढ़ाने के लिए ना हराने के लिए हमारा लक्ष केवल जीतना होता ह और भातेनता पार्टी मौसमी पार्टी नहीं है ये सीजनल पार्टी नहीं है ये पूरे पास साल लोगों के बीच रहकर सत्ता में रहकर भी लोगों के सेवा के माधिम से लोगों के बीच रहती है ये लोग सीजन मानते हैं चुनाओं को बिल्कुल लेकिन अब कितनी उमीद BGP को 2024 के लिए है क्योंकि यहाँ पर देखिए मुसलिम ने कही न कहीं यह साबित जरूर कर दिया है कि अगर विकास होगा तो उसके लिहाद से वोट करेंगे और यही वज़ा रही है कि जो नगर निगम है उसकी सत्रा नगर निगम में BGP का कबज़ा रहा है जहाँ पर मुसलिम बहुल इलाका भी है वहाँ पर भी BGP की जीत हुई है 2024 को लेकर कितनी चिनोटी आपकी पाठी को और इसके साथ ही क्या कुछ तयारे आपकी पाठी की तरफ से 2024 को लेकर की जाएगी 2024 के लिए भारते इंतर पार्टी के त्यारी पूरी हमेशा रहती है लेकिन अलपसंख्यक मोर्चे के द्रश्टी से आपको कई अच्छे प्रोग्राम कई अच्छी योजनाई आपको बहुत सारे लोगों से समवाद बूत अद्यक्षों का सम्मेलन लाभारती सम्मेलन और त इसमें अलपसंख्यक समाज की एक्छा भी भारते इंतर पार्टी के साथ चलने की है भारते इंतर पार्टी के साथ लगातार अलपसंख्यक समाज कदम से कदम मिलाकर मोदी जी योगी जी की विकास की निती के साथ चलना चाहता है वासित जी या मायावती ने तमाम आरोप लगाए हैं मायावती की तरफ से ये कहा गया है कि ये वाई में गरबड की गई है गरबड़ी हुई है बैलिट पेपर से दुबारा से वोटिंग हो तरीके की मांग करते मायावती नजर आ रहे हैं इस पर आपकी तिपड़ी असरमे सारी की सारी गरबड़ कही है तो मायावती जी की सिस्टम में है जो व्यक्ति उनके केंडिक ऐसे होते हैं जो नहीं जानते के जैंगनमन क्या है जो नहीं जानते के तिरंगे में कितने कलर हैं जो नहीं जानते के राष्टपती कोन हैं उनका एक सिस्टम है उस सिस्टम से वो टिकेट देती है उसने जंता के बीच वो रहा है नहीं रहा है, काम किया है क्या छवी है, वो इन चीज़ों पर काम ना करके, केवले एक फैक्टर पर ही काम करती है मनी माइंड, उसके अलावन का कोई फैक्टर रहता नहीं, लेकिन जब चुनाव आते हैं तो उनके पास करोने के लिए EVM होता है, मुसल्मान होता है और भटकाव होता है गरवर होती है, बूत कैप्चिंग होती है वो चुनाव में कहीं निकलती नहीं उनके कारकरता निकलते नहीं, पार्टी कहीं खड़ी नहीं लेकिन उनके बास कहने के लिए चीजे होती है, वो चुनाव के बाद उनका एक रठा-रठा है भासर, रठा-रठा पर्चा पर तकिये की नीचे अरखा होता है उसे निकालती है पढ़ती है चली जाती है ठीके EVM को लेकर यहां पर तमाम तरीके के सवाल BSP की तरफ से उठाए जा रहे हैं कि उनका ट्वीट भी सामने आया लेकिन इसी बीच आगे की क्या कुछ रण दीती अब BJP की रहने वाली है क्योंकि इस तरीके के आरोख का सामना BJP को करना ही पड़ेगा और वहीं जिस तरीके से कई ना कई बूस्टर यहां पर BJP को मिलता नजर आ रहा है क्योंकि सत्रा नगर दिगम जिसका दावा यहां पर किया गया था और वहीं पर जीत BJP की हुई है इसका श्रेक इसको जाएगा या सियम्योंकि आरे तैनात को चले बहुत बहुत शुक्रिया हमाई साथ जुनने की